नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। आज हम एकदम आसान तरीके से सभी को पसंद आने वाली एक ऐसी कुकीज़ बनाने वाले हैं जिसे आप देखते ही बनाएँगे, क्योंकि बनाने में एकदम आसान, घर पर रखे सामान से आप बना सकते हैं। देखने में एकदम यूनिक और खाने में बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट बनती है। तो वीडियो तो आप सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आने वाला है। बस वीडियो को एंड तक देखना, इस वीडियो से आपको आइडिया भी काफ़ी मिलने वाला है। तो वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर करना बिल्कुल ना भूले। चलिए बनाते हैं। सबसे पहले हमने यहाँ पर लिया घी तो यहाँ पर दो चम्मच के आसपास मैंने घी लिया है। उसके बाद आप चाहे तो बिना घी भी बना सकते हैं। तो दूसरे तरीके ये है कि इसके अंदर हम थोड़ी दूध की मलाई डालेंगे। तो ऐसे दूध के ऊपर देखिए जो मलाई आ जाती है, आप इसी से बना सकते हैं। तो बिना घी बटर के भी आप खाली दूध की मलाई लेकर ऐसे बना सकते हैं। या फिर आप दूध को थोड़ा सा पकाकर थिक कर ले, जैसे हम कंडेंस मिल्क बनाते हैं ना, वैसे भी आप बना सकते हैं। और दूध का इस्तेमाल भी आप बाद में कर सकते हैं इसके अंदर। तो यहाँ पर पहले इसी को अच्छे से क्रीमी होने तक ऐसे फेंट लेंगे तो यहाँ पर एक अच्छा सा मतलब क्रीमी टेक्सचर आ जाएगा इसका। तो यहाँ पर जैसे जैसे देखिए आप मिक्स करेंगे, एकदम फ्लफी और क्रीमी होती चली जाएगी। तो इससे कुकीज़ आपकी एकदम अच्छी बनती है। जब भी आपको कुकीज़ बनानी हो तो यहाँ पर इस प्रोसीजर को बिल्कुल करना अच्छे से। यहाँ पर आप चाहे तो दो चम्मच दही, उसके बाद घी डालकर दो चम्मच ऐसे मिक्स कर सकते थे। और यहाँ पर देखिए हमने मलाई डालने के बाद ही इसको अच्छे से मिक्स किया तो एकदम क्रीमी जैसे होता है ना, बटर के जैसा बन गया, ऐसे क्रीम के जैसा। तो यहाँ पर देखिए ये तो हमारा तैयार है। तो इसको आप ऐसे ही बनाकर तैयार कर ले। एक से दो मिनट अच्छे से ऐसे फेंट लेंगे ना तो देखिए क्रीमी अच्छा बन जाता है, एकदम क्रीमी जैसे कंडेंस मिल्क होता है। तो यहाँ पर इसके अंदर अभी हम कुछ चीज़ें और ऐड करने वाले हैं। तो यहाँ और ये मैंने हाफ कप से थोड़ी सी ज़्यादा यहाँ पर चीनी ली है। तो यहाँ पर चीनी को थोड़ा पीस कर डालेंगे, तो आप चाहे तो मिक्सर जार के अंदर डालकर पीस सकते हैं। तो यहाँ पर चॉपर के अंदर डालकर भी पीस लेंगे तो एकदम अच्छी पीस जाती है। तो यहाँ पर इसमें फटाफट भी देखिए हो जाती है। तो यहाँ पर चीनी अगर आपके पास पीसी हुई है तो पहले से आप डाल सकते हैं हाफ कप चीनी इसके अंदर। तो यहाँ पर ऐसा कुछ नहीं है, एकदम फाइन पाउडर बनाने की जरूरत नहीं है, थोड़ा सा हल्का दरदरा होगा तो भी चलेगा। तो यहाँ पर देखिए चीनी को हमने पीस लिया, अब इसको हम डालेंगे उसके अंदर। तो यहाँ पर चीनी अगर आपको ज़्यादा कम ज़्यादा पसंद है उस हिसाब से आप थोड़ी कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो थोड़ा मैंने इसके अंदर बचा लिया और इसको पहले मिक्स कर देते हैं इसके अंदर। और चीनी डालने के बाद थोड़ा सा देखिए ऐसे पानी सा छोड़ना शुरू हो जाता है। तो यहाँ पर बाद में ये सेट हो जाएगा। तो इसके ऊपर छलनी रखेंगे। उसके बाद मैंने यहाँ पर एक कप गेहूँ का आटा लिया है, एक कप से थोड़ा सा कम है, तो आटे से भी आप बना सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए मैंने आटा ही लिया जिससे हम रोटी बनाते हैं, और ये मैंने हाफ कप लिया है मैदा। तो आप चाहे दोनों चीज़ को मिक्स करके बनाएंगे तो अच्छा बनेगा। एक पिंच नमक डाल दें, थोड़ा सा अगर आपके पास है तो बेकिंग सोडा डाल सकते हैं या फिर बेकिंग पाउडर, या फिर इसके बिना भी आप बना सकते हैं। तो बिना बेकिंग पाउडर सोडा भी आप बना सकते हैं। और मैंने तो कई वीडियो बनाई है ऐसे कुकीज़ की और एकदम अच्छी बन जाती है। तो यहाँ पर ऐसे ही मिक्स करना है, यहाँ पर आटे के जैसा तैयार करना है, डो के जैसा। और यहाँ पर अगर आपको लग रहा है कि ज़्यादा टाइट है तो थोड़ा सा आप दूध या पानी भी डाल सकते हैं, एक से दो चम्मच, थोड़ा आटे के जैसा तैयार कर ले, इसको सेट कर ले। तो यहाँ पर इसको हम पहले ऐसे ही मिक्स कर लेते हैं। तो देखिए गीला गीला ही लग रहा है, एकदम आटे के जैसा ही है, थोड़ा अच्छे से बाइंडिंग हो रही है। तो यहाँ पर इसमें कुछ डालने की जरूरत नहीं है, ऐसे ही तैयार हो जाएगा। तो ये देखिए कुकीज़ का डो हमारा तैयार है।
और चॉकलेट फ्लेवर के लिए देखिए मैंने ओरियो biscuit लिया है। तो यहाँ पर मैंने इसे क्यों लिया है, ये एकदम सॉफ्ट है, गीला गीला, पहले से पैकेट खुला हुआ था, कुछ दिन से ऐसे ही रखा था, तो मैंने सोचा आज चॉकलेट फ्लेवर के लिए इसके अंदर ये ले सकते हैं। तो ऐसे भी आप ले सकते हैं, बारिश के सीज़न में तो वैसे ही सॉफ्ट हो जाते हैं, आप खोल कर रख देते हैं तो और भी ज़्यादा ऐसे हो जाते हैं। तो इसका यूज भी हो जाएगा और एक अच्छा सा चॉकलेट फ्लेवर आ जाएगा। आप चाहे तो यहाँ पर कोको पाउडर ले सकते हैं या फिर दूसरा ऐसी चीज़ें ले सकते हैं। चॉकलेट प्रीमिक्स आता है जो ऐसे घर में रहता है, बच्चे दूध में डालकर पीते हैं, तो उसको भी आप ले सकते हैं चॉकलेट फ्लेवर के लिए। तो यहाँ पर इसको थोड़ा अच्छे से बारीक पीस लेंगे और एकदम अच्छा सा पाउडर बनकर तैयार हो जाता है। तो यहाँ पर मैंने अगारो का handblender लिया है। तो काफ़ी लोगों ने पूछा भी है, मैंने कई वीडियो में बताया भी है, इसके लिंक मैं दे दूँगी, आप चेक कर सकते हो। तो यहाँ पर देखिए एकदम बारीक अच्छे से हमने पीस लिया। तो यहाँ पर इसके अंदर जो हमने दूध बचा कर रखा था उसको डालकर एक डो के जैसा तैयार करना है। तो ज़्यादा नहीं, बिल्कुल थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे और थोड़ा टाइट डो जैसा तैयार करना है, एक साथ ज़्यादा नहीं, दो तीन चम्मच में ही अच्छे से तैयार हो जाता है ऐसे। और अच्छे से मिक्स कर ले, हाथ से गूँथ कर सेट कर लेंगे तो देखिए अच्छा तैयार हो जाता है। तो यहाँ पर ज़्यादा सॉफ्ट नहीं, ऐसा ही तैयार करना है, जैसे मीडियम सॉफ्ट आटा रहता है वैसे ऐसा ही आप बनाकर तैयार कर ले। तो चॉकलेट फ्लेवर के लिए तो ये देखिए अच्छा सा तैयार हो गया हमारा। तो दोनों तरीके के डो हमारे देखिए तैयार हो गए। अब इससे हम अलग अलग तरीके की अब शेप बना सकते हैं। तो यहाँ पर छोटे साइज़ में लेकर ऐसे रोल करेंगे। अब इसकी यहाँ पर छोटे छोटे साइज़ की ऐसी गोली सी बनाकर तैयार कर ले, थोड़े से ऐसे लंबे साइज़ में। तो यहाँ पर सभी को हम ऐसे ही तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पर आप चाहे तो ऐसे गोल बनाकर उसके बाद आप ऐसे बना ले। तो यहाँ पर सभी को हमने देखिए तैयार कर लिया। इसके बाद देखिए जो आटा हमने तैयार किया था ऐसे सिंपल, उसको हम ऐसे लेंगे, थोड़ा सा सेट करेंगे। उसके बाद ऐसे फोक की कांटे वाली जो चम्मच होती है इसके ऊपर हल्का सा ऑयल लगाएँगे या घी। तो यहाँ पर थोड़ा सा लेंगे, ऐसे दबाकर सेट करेंगे, थोड़ा सा लंबाई में ऐसे सेट करके उसके बाद इसके ऊपर रखकर थोड़ा दबाएँगे अच्छे से अंगूठे से ऐसे। तो थोड़ा सा बड़ा साइज भी हो जाएगा और बीच में एकदम अच्छा सा डिजाइन बनकर आ जाता है। तो ये सेट भी थोड़ा सा हो जाता है ऐसे। उसके बाद जो हमने चॉकलेट फ्लेवर के बनाई है ऐसे गोली सी लंबाई में, तो उसको रखेंगे, थोड़ा सेट करेंगे। अब एक साइड से उठाकर ऐसे थोड़ा सा ऊपर की तरफ खींचकर ऐसे दोनों किनारों को ऐसे हम मिलाकर सेट कर देंगे। फिर थोड़ा सा ऐसे दबाकर सेट करेंगे तो बिल्कुल आसानी से देखिए एकदम यूनिक और अच्छे से डिजाइन बनकर आ जाता है। देखिए देखने में भी एकदम अच्छा लगता है और बाद में देखना बहुत ही अच्छी बनती है। तो इसको भी आप अलग अलग तरीके से बना सकते हो, आप चाहे तो दूसरे तरीके से बना सकते हो। एक और मैं आपको बता देती हूँ ऐसे ही। रखने के बाद थोड़ा सा अंगूठे से दबाकर सेट कर लें, बड़े से साइज में थोड़ा सा करना किनारे की तरफ से, ताकि बाद में आप बनाएंगे तो ये अच्छे से रोल हो जाएगा। तो सेट करने के बाद ऐसे चॉकलेट वाला रखेंगे, ऐसे उसको उठाकर ऐसे दबाकर सेट कर देंगे। आप चाहे तो ऐसे ही रोल करते जाए या फिर दोनों किनारों को ऊपर पहले से सेट करके ऐसे दबा सकते हैं। तो बन गए ना एकदम अच्छा सा डिजाइन। तो यहाँ पर अलग अलग तरीके से आप बना सकते हैं। तो एक और तरीका मैं आपको दिखाती हूँ अलग। सिंपल आटा ऐसे लेकर थोड़ा उतना ही, उसके बाद सरफेस पर रखकर थोड़ा सा दबाकर सेट कर लें और उसके बाद फोक की मदद से बीच में ऐसे दबाकर थोड़ा अच्छे से निशान बना दें। तो देखिए कितना अच्छा डिजाइन बन जाता है।
तो ये भी बिल्कुल आसानी से देखिए ऐसे बन जाता है, फिर ऊपर से थोड़ा सेट कर दें और ये बिल्कुल एकदम सेम ही डिज़ाइन बनता है। तो जो भी आपको आसान लगे उसी हिसाब से आप बना सकते हैं। तो बिल्कुल आसान सा तरीका आप एक बार ज़रूर बनाकर देखना, आपको बहुत पसंद आएगी। देखने में एकदम यूनिक और अच्छे से दिखाई देती है। तो यहाँ पर सभी को आप ऐसे बड़े साइज़ में बना सकते हैं। थोड़ा सा अच्छे से सेट भी जाती है किनारे की तरफ़ देखिए। तो लग रही है ना एकदम यूनिक और अच्छा से डिज़ाइन। और आप चाहे तो हाथ पर रखकर भी ऐसे दबाकर सेट कर सकते हैं, जैसे सरफेस पर रखकर दबाकर सेट किया था। तो ये बिल्कुल आसानी से बन जाता है, बिल्कुल आसान भी है और यूनिक भी है और आपने ट्राई भी नहीं किया होगा, इससे पहले कहीं देखा भी नहीं होगा कुकीज़ में तो। और देखने में भी एकदम यूनिक देखिए अच्छा से लगता है। तो यहाँ तो जैसे जैसे आप बनाएँगे आपको आइडिया तो काफ़ी मिलने वाला है। बस इसी तरीके से आप बनाकर तैयार कर ले। तो यहाँ पर कुछ देर पहले भी आप बनाकर तैयार करके रख सकते हैं। उसके बाद आप इसे या तो आप सिंपल कढ़ाई के अंदर या तवे के ऊपर भी आप इसे बेक कर सकते हैं, या फिर आप इसे ओटीजी या Air Fryer के अंदर भी आप बेक कर सकते हैं। तो यहाँ पर सभी को ऐसे तैयार कर ले। आप चाहे तो रोल करके ऐसे गोल राउंड में भी आप बना सकते थे ऐसे डिज़ाइन बना के। तो यहाँ पर हमने सेम ही अभी तो ऐसे देखी बना लिया। चाहे तो इसमें और भी छोटे साइज़ में भी बना सकते थे। तो देखने में भी एकदम छोटे छोटे साइज़ की अच्छी कुकीज़ बनकर तैयार हो जाती है। तो यहाँ पर दो तरीके से आप इसे बना सकते हैं, या तो Air Fryer में या ऐसे कढ़ाई के अंदर भी आप बना सकते हैं। गैस की फ्लेम को बिल्कुल लो टू मीडियम रख कर, लेकिन इसके अंदर हम रख देते हैं पहले जाली के अंदर। तो पहले हम Air Fryer के अंदर आपको बनाना बता देते हैं। तो यहाँ पर देखिए सभी को हमने ऐसे रख लिया। तो यहाँ पर थोड़ा गैप करके रखेंगे, बाद में थोड़ा सा ये बेक होगी तो हल्के से साइज़ में बड़ी हो जाती है। तो यहाँ पर पहले हम इसको प्री हीट कर लेते हैं ऐसे। इसमें पहले से प्री हीट का रहता है, वहाँ पर आप टच करेंगे तो 80 डिग्री पर पाँच मिनट के लिए प्री हीट हो जाता है। जैसे ही गर्म हो जाएगा उसके अंदर रख देंगे हम। पहले नीचे ट्रे रख देते हैं। सिंपली आप चाहे तो ट्रे के ऊपर ही बना सकते थे, लेकिन जाली के ऊपर एकदम अच्छे से बेक होती है, अच्छा सा कलर आता है चारों तरफ। तो यहाँ पर टाइम सेट कर देंगे। यहाँ पर स्टार्ट करने के बाद बेकिंग का पहले ही रहता है, इसके अंदर केक बनाने का, उसको हम टच करेंगे तो 160 दिखा रहा है। इसके बाद हम टेम्परेचर कम कर देंगे इसका 120 और टाइम इसका यहाँ पर देखिए 30 मिनट है। तो यहाँ पर पहले हम कुछ देर 15 मिनट सेट करेंगे, उसके बाद चेक करेंगे, अगर ज़्यादा समय लगेगा तो बाद में हम टाइम और भी बढ़ा सकते हैं। उसके बाद मैं दिखाती हूँ कितना टाइम लगता है। तो यहाँ पर पूरा देखिए बंद होने के बाद मैं आपको दिखा रही हूँ खोलकर। यहाँ पर अच्छा सा ब्राउन कलर आ गया और यहाँ पर पंद्रह मिनट के अंदर नहीं, यहाँ पर ट्वेंटी फाइव मिनट लगे थे इसको मैंने, और बाद में टाइम सेट किया था दस मिनट, और एकदम ब्राउन और अच्छा से देखिए कलर आ गया। तो यहाँ पर अभी तो गर्म है, एकदम थोड़ी सी सॉफ्ट भी लगेगी आपको। और यहाँ पर देखिए जैसे ही थोड़े से ठंडा हो जाता है उसके बाद आप निकाल ले। तो यहाँ पर नीचे की तरफ भी एकदम अच्छा सा डिजाइन बनकर आया जाली की वजह से। तो यहाँ पर बिल्कुल आसान सा तरीका आप ट्राई करना, आप बिल्कुल आसानी से बना सकते हैं। घर की सिंपल कढ़ाई या तवे के ऊपर भी एकदम अच्छी बनती है। तो यहाँ पर मैंने अभी तो Air Fryer के अंदर सभी को बना लिया। तो यहाँ पर देखने में भी एकदम यूनिक और खाने में तो बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगती है। घर पर रखे सामान से आप बना सकते हैं, बहुत ही क्रिस्पी, खस्ता और स्वादिष्ट बनती है। तो यहाँ पर थोड़ा सा मैं आपको तोड़ कर दिखा देती हूँ इसका टेक्सचर देखिए अंदर से जो हमने चॉकलेट फ्लेवर दिया है, ओरियो biscuit का फ्लेवर, तो एकदम क्रिस्पी और एकदम खस्ता बनी है, मुंह में घुल जाने वाली कुकीज़। और हमने इसमें कोई butter, condense milk milk powder इन सब का इस्तेमाल बिल्कुल नहीं किया है। घर पर रखे सामान से ही बनाया है। तो इस वीडियो से आपको आइडिया भी काफ़ी मिला होगा। आप ट्राई करना, आपको ये बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। घर पर रखे सामान से ही आप एकदम यूनिक और अच्छी कुकीज़ बना सकते हैं। कमेंट करके फीडबैक जरूर देखिए आपको वीडियो कैसा लगा। चलिए जल्द मिलते हैं और नई वीडियो के साथ। Thank you for watching.